Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और मैं आप लोग लाया हूँ फिर से Equator Academy की तरफ से न्यूज़पेपर एनालिसिस जो आपके आने वाले pcs में या तो प्रीलिम्स में या तो मेंस में या तो ukpsc के एग्ज़ाम में काम आ सकता है। तो ये एडिटोरियल से एक आपका जो आपका एक एडिटोरियल आया है उससे कॉन्सेप्ट लिया गया है। इसमें कुछ मेन मेन बातें डिस्कस कर लेते हैं जो कि एग्ज़ाम में किसी न किसी फॉर्मेट में आ सकता है। तो देखिए, जैसे कि पहले अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अगर हम लोग देखें the state of global climate report, ठीक है, कौन सी the state of global climate report released जो है वो उन्होंने अपनी रिपोर्ट रिलीज की है for concern the report by by the world world meteorological department. तो पहला क्वेश्चन यही बनेगा, एक आपका एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ से एक बन सकता है कि जो आपकी स्टेट ग्लोबल जो क्लाइमेट रिपोर्ट है uh, वो किसने पब्लिश की है, तो आपके वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने पब्लिश की, ठीक है। ये एमसीक्यू के लिए क्वेश्चन बन गया, ठीक है। तो इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है कि that 2023 was the hottest year recorded history of the planet. ये बहुत बड़ी बात है कि हमारी प्लानिट में अब तक की जो रिकॉर्डिंग चल रही थी टेम्परेचर को लेके, 2023 जो अभी बीता है वो सबसे हॉटेस्ट ईयर जो है वो माना जा रहा है। फिर देखिए, moreover the average temperature rise from pre industrial level has been 1.5 degree Celsius बताया गया है, with a margin of uncertainty of plus minus point twelve degree Celsius, ठीक है। फिर breaking the agreed limit of 1.5 degree Celsius by different nation, तो यानी कि जो हम लोगों ने एक 1.5 डिग्री सेल्सियस डिग्री का एक बेंचमार्क रखा था कि इससे आगे टेम्परेचर नहीं बढ़ना चाहिए एवरेज टेम्परेचर पूरी दुनिया का, तो बेंचमार्क वो टूट गया है और वो पहुंच गया 1.5, 1.45 डिग्री सेल्सियस। अब इसके जो कॉन्सिक्वेंस हैं वो बहुत ज़्यादा हार्श होने वाले हैं, आपको आने वाले टाइम पे देखने को मिलेंगे, चाहे वो ओशन का सी लेवल हो, चाहे वो क्लाइमेट चेंज हो, चाहे वो जो आपका क्रॉप्स का होता है, एक रोटेशन होता है, उस पर इसका असर डलेगा, एनिमल्स पे इसका असर आपका डलेगा। The temperature rise is what close to breaking, ये हम लोग पढ़ चुके हैं, राइजिंग ग्लोबल टेम्परेचर, ठीक है। फिर देखिए आगे क्या है, W H O report state that 23 was not only the warmest year by a clear margin but also one where many record were breached. वो है कई शहरों में आपने देखा होगा, रशिया में, अमेरिका में, यूरोप में बहुत बुरी गर्मी पड़ी तेईस में। Then for instant record for a rise in ocean temperature, ठीक है, ओशन का टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो साइक्लोन भी ज़्यादा आएगा, ध्यान में रखना। तो आपका ये ओशन का क्या होता है, आपका जो सरफेस टेम्परेचर होता है, अगर आप इसको इंक्रीज़ करेंगे या इसको ये इंक्रीज़ होगा तो इससे सीधा सीधा आपके जो साइक्लोन्स होंगे उनकी जो फ्रिक्वेंसी होगी वो भी बढ़ेगी। Then glaciers retreat and diminishing Antarctic ice cover were also breaking, ठीक है। तो नीचे जो आपका क्या है, जानते हैं कि साउथ पोल में अंटार्कटिका में ह्यूज अमाउंट ऑफ जो आइस है अगर वो ब्रेक हो रही है इस ग्लोबल वार्मिंग के कारण, तो एज यूजुअल है कि जो जब वो मेल्ट होगी तो सी ओशन में जो वाटर लेवल है वो राइज होगा, कई आपके जो कोस्टल नेशंस हैं वो डूबेंगे। तो ह्यूज लेवल ऑफ क्या होगा बच्चों, एक वर्ड आप ध्यान रखेंगे, इन्वायरमेंटल माइग्रेशन, ये आने टाइम पे आपको सुनने को मिलेगा। Then फिर क्या लिखा है, there is a frequency extreme weather of heat waves जो है वो बहुत बढ़ेंगी आपकी, टोरेंटियल जो रेन्स हैं वो बढ़ेंगी, ट्रॉपिकल साइक्लोन जैसे मैंने बताया कि वो बहुत ज़्यादा आपके आएंगे, ठीक है। Then disturb many activities including agriculture. तो इस टेम्परेचर बढ़ने से सीधा सीधा सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो पड़ने वाला है पूरी दुनिया में वो पड़ने वाला है वो है आपका एग्रीकल्चर। हम सब जानते हैं कि agriculture is is the most important thing जिसको हर कोई निगलेक्ट कर रहा है। एग्रीकल्चर में अगर आपने वो किया, थोड़ा बहुत समझौता किया या फ़र्क पड़ा, तो there is huge amount of scarcity of food products. तो फिर तो उसके सामने आपकी IT industry या इकोनॉमिक बूम डजेंट मैटर, ठीक है। Then socio economic development जो है उस पर भी इसका असर पड़ेगा। फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि industrial progress since mid eighteen century has improve the quality of life, ठीक है। ये बात हम मानते हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन से जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ तो इम्प्रूव हुई है, बट इसका जो इफेक्ट पड़ा है वो हमारे किस पे पड़ा है, इन्वायरमेंट पे पड़ा है। एक तरफ क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हो रही है, बट दूसरी तरफ जो क्वालिटी ऑफ एनवायरनमेंट है, क्वालिटी ऑफ एयर है, क्वालिटी ऑफ वेदर है, क्लाइमेट है, वो लगातार डिक्रीज हो रहा है। ये आप चीज़ों को ध्यान रखना है, सब आप मेंस में लिख सकते हैं। Then उसके बाद जो और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिसको मैंने अंडरलाइन कर रखा है इस आर्टिकल में, dependency on natural resources for energy requirement has had enormous bearing on climate, ठीक है। क्योंकि हम लोग क्या बर्न करते हैं, आपके जो फॉसिल फ्यूल होते हैं उसी को अब अभी बहुत बड़े मास लेवल पे पिछले फिफ्टी टू सेवेंटी ईयर्स में हम बर्न किया है, और फॉसिल फ्यूल में ह्यूज अमाउंट ऑफ जो आपका है क्या, जो कार्बन का आपका इमिशन हुआ है वो कंडक्ट हुआ है, जो ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो निकली, राइज इन ग्लोबल टेम्परेचर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पे एक और ख़ास बात, जो पेरिस एग्रीमेंट किया गया था to hold the temperature rise to well below two degree Celsius from the pre industrial time as pursuing efforts to limit 1.5, जो कि मैंने शुरू बताया कि हम अब उसको ब्रेक कर चुके हैं, 1.4 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया। और यहाँ से क्वेश्चन क्या है कि ये पेरिस एग्रीमेंट इन्फोर्स्ड कब हुआ था आपका, नवंबर 2016 में। तो वो ये डोट डेट आपको याद रखनी है, फोर्थ नवंबर 2016, ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है। Then step to carbon emission, तो देखो कई कंट्री, अगर हम अपनी बात करें, इंडिया की बात करें, तो इसलिए हमने बहुत मास लेवल पे जो हमारी करंट गवर्नमेंट है उन्होंने नेशनल सोलर मिशन को चलाया, ठीक है। तो इससे आपके क्वेश्चन जो है मेंस में बन सकते हैं, नेशनल सोलर, ठीक है, मिशन, जो रूफ टॉप स्कीम है या बहुत सारी स्कीमें हैं जो सब्सिडाइज रेट में सोलर पैनल्स जो हैं दिए जा रहे हैं। अब ये नेशनल सोलर मिशन जो है किसके अंडर में चलाया गया है? तो it is run under national action plan on climate change, ठीक है, run under national action plan on what, climate change. तो ये दो ऐसे टॉपिक हैं बच्चों जो आपके UKPCS के मेंस में आपके पक्का आएंगे, ठीक है, आने की पूरी पॉसिबिलिटी है, मेंस में ये पूछ सकते हैं। फिर अभी सरकार जो है नेशनल सोलर मिशन के बाद आपके नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन पर भी बहुत ध्यान दे रही है, तो ये भी एक ऐसा टॉपिक है जो आपके किसके लिए है, मेंस के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अभी से इसकी तैयारी करनी पड़ेगी। फिर देखिए आगे क्या लिखा है, although the Paris agreement has seen a positive intent, ठीक है, कई देशों ने स्टेप्स तो लिए हैं, लेकिन अब यहाँ से क्वेश्चन मेंस के लिए बनेगा जो मैंने ग्रीन कलर के बॉक्स में कर रखा है कि have we active too late और are we doing too little for the environmental change या क्लाइमेट चेंज। क्वेश्चन इस तरीके से बन सकता है, ठीक है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि have we acted too late, क्या हम अब बहुत लेट हमने ये रिएक्शन लेना शुरू किया है कि कन्वेंशनल एनर्जी जो आपकी एनर्जी है, फॉसिल फ्यूल है, उसको हटाकर जो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी के सोर्सेज उनकी तरफ स्टेप जो हमने लिया है वो क्या बहुत लेट लिया है। या दूसरा आपका बन सकता है कि जो हम स्टेप्स ले रहे हैं are they very too little, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि आपको पता है कि हमारे इंडिया में इलेक्शन सीजन चल रहा है, इस समय लोकसभा का इलेक्शन चल रहा है, तो इसमें राइटर ने ये बात बोली है कि जो in this election season the WMO report should result in an awakening not only for all of humanity but also specifically for all political party, ठीक है, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज को इसको बहुत बहुत ज़्यादा सीरियस अब लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जब डब्ल्यू एम ओ इस बात का रेफरेंस दे चुका है, ठीक। तो यहीं पे कहा गया है कि होल समय यहाँ से बात बोली गई है कि भाई जो ये हमारा अमृतकाल चल रहा है, counted as a true world power in the Amritkal, the demand on its leadership on climate change action will be watched. यानी कि इस अमृतकाल में जो भी हमारी अगर गवर्नमेंट दोबारा थर्ड टाइम रिपीट होती है तो क्या बीजेपी गवर्नमेंट कुछ ऐसे स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकती है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एनवायरनमेंट को लेकर। तो ये बच्चों आपके प्रीलिम्स और ख़ास तौर पे मेंस का ये टॉपिक है जो मुझे लगता है कि आपके एग्जाम में आ सकता है।